होगे दर नमस्त है आप सस्याकाल सो गाइस कुछ दिन से हमला पता है बट आई वोज नॉट वेल अट आल लास्ट टो ट्वेल्फ फोर्टीन देज बहुत जादा डिफिकल्ट थे अन मैं बोडी आज इन फीवर एडेक बोडी पेन गला बैठ गया सब एक सार क्या कर सकते हैं वाइरस को बोल तो नहीं सकते भाई अभी मत आना यार अभी एप्रिल में हम लोगो ओ रिविजन वीडियो देना है या इंपोर्टेंट 1.5 डेस प्लैनर देना है ठीक है तिंग्स नॉट इन कंट्रोल बट थाइंफुली हेल्थ इस गेटिंग बैक तू नॉर्मल लास्ट दो दिन से बेटर लग रहा है आज रेकॉर्ट कर देते हैं वीडियो सो SFM एन SCMP का क्विकली 1.5 डेस प्लैनर एंड जो इंपोर्टेंट क्वेस्टेंट है वो आप लोग के साथ में शेर कर रहा हूँ 1.5 डेस में आप लोग को SFM में क्या पढ़ना है वो भी आप लोग के साथ या पर मैंने सब questions सेट अप कर लिये हैं तो वो भी आप लोग के साथ में शेर कर रहा हूँ टेलिग्राम चैनल डेफिनिटली जॉइन कर लेना, टेलिग्राम चैनल पे आप लोग को यह डाउनलोड मिल जाएगा, दूसरा वीडियो अपना जो यूट्यूब है, सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन क्लिक कर लेना, अब लोग के साथ शेर करते रहूंगा, तो आप कॉस्टिंग वाल है, तो आप लोग को SCMP दिख जाएगा, तो तब तक फड़ा-फड़ SFM को पहले मैं कवर कर लेता हूं, SFM में तीम कैटेगरी में मैंने डिवाइड के है, A, B and C, मुझे ऐसा लगता है कि ये बार का पेपर SFM का डिफिकल्ट होगा, क्या चीज से आपने स्टार्ट किया है, अभी भी रिकार्ण कर रहा हूं प्लीज, गेट वैल सुन बोल देना, वापस से वो जोश के साथ आप लोग के सामने आ जाओ, सबसे वर्स कर भी नहीं सकते कुछ करने का मन भी नहीं करता है चलो एनिवेश आगे बढ़ना पड़ेगा लाइफ पेपर मेरे हिसाब से सब्सक्राइब का डिफिकल्ट होने वाला है लास्ट दो तीन अटेंप्ट्स है बीन इजी और इन इस फम यह बार थोड़ा आना चाहिए तगड़ा वाला पेपर पिपर अडिफिकल्ट है तो सब कैसे मैंने जोग कॉंसेप स्ट्रॉंग रखेंगे कॉंफिडेंट इंट्रेस्ट रिस्क्रेट मैनेजमेंट तो यहां पे इंट्रेस्ट रिस्क मैनेजमेंट यहां पे आप लोगो ध्यार रखना है यह अदेट इस आडब चैप्टर जो आप प्रायरिटी पे कवर करोगे मेरा बहुत मन था कि मैं वैलुएशन आफ सिक्यूरिटीज एंड फ पूरा ना and based on that then I said that okay, valuation of security को अपन category A में रखेंगे, category B, category B का मतलब यह नहीं कि एक्जाम में आएगा नहीं, but manageable है, थोड़ा उसको बाद में भी अपन लोग manage कर सकते हैं, forex, mutual funds, international financial management, management, securitization and risk management, जो अपने theory chapters है, and last में category C में आता है, corporate valuation, very easy, and जो बाकी के, मेरे theory chapters है, so please आप लोग भी इस priority से पढ़ना, as such, SFM का अगर आप लोग paper देखते हो, तो 120, 125 marks का paper आएगा, and on an average, 10 marks का weightage रहता है, हर chapter में, so almost coverage सब कही हो जाता है, 15 chapter है, so institute try करता है, majorly, sub chapters cover हो जाए, so आप कुछ option में छोड़ सकते हो, the answer is no, theory option में छोड़ सकते हो, the answer is no, because वो भी 25 marks, हर question के बाद आता है, मेरा आप लोग SFM का first video देखोगे न, उसमें मैंने, literally सारे papers को analyze कर वा है, and हर question में, 4 mark, 5 mark, 4 mark, 5 mark, theory questions, 20-20 में डाला है, so why to take that risk, limited portion है, कर लो यार, फड़ा ठीक है, so ऐसा सिनारियो है, so आप exam दिन पे marathon या कुछ लेने वाले है क्या, अगर मेरा health सही रहा, तो 101% मेरा तो पूरा है, plus मैं आप लोगो के लिए, यार क्या must वाला, एकदा मस्त लब, theory का मैंने notes बना है, I think मैंने भी मेरे book में लिखा है, so, बताता हूँ मैं आप लोग definitely आप लोगो ये पूरा का पूरा, जो मैं notes बना रहा हूँ, वो मिल जाएगा, exam देश पर भी आप लोगो दिख नहीं रहा होगा, it's okay, but, जिस दिन आप FR का exam देखे आओगे, उस दिन आप लोगो मिल जाएगा, मैंने portfolio management बना लिया है, derivatives मेरा आज हो जाएगा, forex मैंने collect हो जाएगी, and मेरा health सहीरा, definitely मैं marathon लोगा, and उसमें भी काफी सारी चीजे मैं cover करवाने का, कोशिश करूंगा, as per my doctor, उसने बोला है, शांत रह, it's difficult to take, क्योंकि अब भी, you have just recovered, and at least, और 10 दिन, time लगेगा, but, मुझे ऐसा लग रहा है, कि थोड़ा, push करके, थोड़ा भी ये कफता अच्छी तरह से रहता हो, so, हो जाएगा, let's see, again, can't promise, but, try पूरा रहेगा, that, I will give my best, and, मैं, करूंगा, जो, formula का, and chapters का marathon, मुझे करवाना है, so, on, for a day, that is, second way, आप लोग को, आके, क्या करना है, वो, अभी, मैं quickly, आप लोग के साथ, discuss कर लेता हूँ, but, यहां पे, I hope, यह, आप लोग को clear हो गया होगा, derivatives, कुछ लोग option में छोडते है, क्यों भाई, करके जाओ, na, hundred percent, आने ही वाला, इसमें से question, forex derivatives का, यह बार, जाधा scope है, और जब भी, forex derivatives, आता है, by default, public को, वो, difficult लगना चालू कर देता है, paper, so, that is where, I feel, के, we can do it, हो जाएगा, आराम से, क mutual funds, easy है, इसके लिए category B में रखा है, आने तो वाला ही है, वो भी, 8 मार्क के लिए, in fact, आने तो सारी chapters वाले, just that, कि आप लोग को थोड़ा hustle करके, पहले यह वाले कर लेने, because, इसमें, portfolio में, बहुत सारे formulas है, valuation of security में, bonds है, काफी सारे concepts है, derivatives, थोड़ा by default ही, अपने को तो formulas का, मैं एक पूरा revision कर रहा हूँगा, chapters का and formulas का and, अगर मैं वो नहीं ले पाये, then definitely आप लोग के साथ मैं share करने वाला हूँ, पूरा का पूरा formula sheet, यह तो guaranteed है, यह जैसा मैंने बोला, कि उसके ओपर पूरा काम चाल हुए मेरा, so I will give it, फिर second में को try करना आप लोग, कि अ formula वाला chapter हो जाएगा, बड़ा chapter है, तो अच्छा लगेगा आपको and third derivatives, यह तीन अगर उस दिन हो गए ना, मजा आ जाएगा, then next day, अभी और second में है, तो थोड़ा आप लोग stretch कर सकते हो, next day छुटी है, so I think यह एक देड़, 1.30 तक आगर आप लोग ने पढ़ाई कर लिए औ then you are all set for the next day, फिर अच्छा एक momentum खीच लो गया, फिर forex, IRRM में मैंने hours भी लिखा है, valuation of securities, modules and acquisitions and international financial management, इसी सब से अपन कर सकते हैं, and then last में, रात के टाइम पे, securitization, risk management and जो भी ऊपर तोड़ा derivatives का backlog बची जाएगा, थोड़ा forex का valuation of securities का backlog बची जाएगा, वो अपर लोग इतने time में manage कर सकते हैं, and last day पे जितने भी मेरे theory chapters है, recollection के लिए, वो मैं use करूंगा, ये 1.5 days पे आपको कौन से कौन से questions करना है, अभी भी अगर आप लोग के पास time, I know थोड़ा late हूँ मैं, but as I told you, health issues थे, so I couldn't have, तो अभी अगर आपके पास time है, तो 1.5 days में, please इतना कर तो भी आप लोग के लिए आफ ही अच्छा हो जाएगा, so there I, मैंने मेरे हिसाब से approximately, hundred questions में, पूरा SFM, summate ने का try किया, उससे जाधा आप वैसे भी नहीं कर पा होगे, exam day पे 1.5 days पे, so hundred questions मैंने लिया, मैंने गलती से दर 200 लिखा है, actually मैंने hundred questions लिया है, यह PDF में, telegram channel से you can download, अब आज आते SCMP के उपर, मैंने already SCMP के उपर काफी detailed discussion कर लिया है, plus मेरा यह वाला telegram channel पे, आप लोग को यह PDF मिली जाएगा, जहापे मैंने trend analysis, points to remember, specially आप लोग के लिए जो theory वाला है, sequence कौन सा करना है, chapters का, वो सारी चीज़े, मैं discuss कर चुका हूँ वो वीडियो में, प्लीज वो वीडियो YouTube से आप लोग pick up कर लिजे, that will be very useful, यह मेरे हिसाब से जो category A, B, C, मैंने divide किया, performance measurement, evaluation and transfer pricing, boss, cost management, टेक नहीं, वादब यह 3-4 chapter तो यार, दिल खोलके, institute पूछने वाला है, right, category C में chapter 10 और 1 रखा है, क्योंकि, वो last day पे भी किया, तो भी हो जाएगा, और easy है, फटा-फट अपने को उसका load नहीं लेना है, and then category B is what these chapters are, so budgetary, lean system, vision making and pricing policy, so इस हिसाब से पूरा यह system worked है, जिस दिन आप law का exam देके आओगे, अगर आप दोनों group दे रहे हो, then आपको यह sequence follow करना है, and अगर आपका first paper ही group 2 का SCMP है, then you have 5 days, I think उसके लिए मैंने separate video बना है, so I think sufficient time आप लोग के लिए उस चीज़ का है, so 8th में को lean system, yeah again health permitting, definitely marathon chapters का formula का सब मैं करवा हूंगा, अगर नहीं हो पाय, then in that case, आप लोग को क्या करना है, अगर आप लोग वो marathon attend नहीं कर पात है, then in that case, 8th में को lean system, chapter 1, chapter 2 कर लेना है, फिर 9th में को, which is next day, transfer pricing, performance measurement, cost management, standard costing, decision making वा से वो कर लेना, या पर खीच के, यह 1, 2, 3 chapter उड़ा दिन, तो फिर बाद में, आप लोग के बास, बोलते हैं, module 2 वाला जो पार्ट है, वो बचेगा, and 10th में को मैंने easy वाला पार्ट रखा है, जो आप exam के दिन पर पढ़ सकते हो, so all in all, यह properly follow करो, it will really be helpful, बाकि और कुछ हो तो comments में definitely, you can share, if you need anything else from me, अभी I am getting better, तो अगर आप लोगो लग रहा है कि हमारा सर अफर करने में, start करने में time है, अब अभी कुछ दे सकते हो, तो बताओ में को, I will try my best, चलो, time for me to say, astala vista, you guys, stay strong and healthy, बहुत important है यह time पे guys, healthy रहना, and calm mind रखना, ठीक है, so that is what now you have to do, please, comment पे definitely लिखना देट, yes sir, we are following all the things, and we are going to rock it, this time, positivity, अब बहुत बहुत important है, because यह last moments पे, बढ़ाई से जादा, mind कितना आप लोगो का, strong and stable रहता है, that is going to be the game changer, चलो, time for me to say, astala vista guys, please, अच्छे से पेपर लिखकर आना, and मिलते रहेंगे, exam कक, full support, मेरी तरफ से रहेगा, take care, thank you so much, bye bye